हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? अक्सर मैं आपके सामने नई नई जानकारी लाता रहता हूं। पहली बार हमारे मध्य प्रदेश से नियमित शिक्षकों की भर्ती हो रही है, उससे रिलेटेड बुक्स मैंने अपने Facebook page at the rate Atul Kumar Sharma zero nine पर पोस्ट कर दी। यहाँ पर शेयर की अमेजन की लिंक पोस्ट की, वर्ग तीन की बुक्स, सी टेट की बुक्स, एम पी पी एस सी और सफलता के बहुत करीब आपको ले जाती है। तो दोस्तों, वर्ग तीन से रिलेटेड मैं काफ़ी वीडियो ला रहा हूं और आपके छोटे-छोटे जो क्वेश्चन होते हैं, जो आपको पढ़ाई से दूर करते हैं, जो आपको कहीं ना कहीं कंफ्यूज करते हैं, उन्हें लेकर भी मैं वीडियो ला रहा हूं। तो आज का प्रश्न पढ़ देता हूं, जिससे कि आपको अंदाजा हो जाएगा आज के वीडियो का टॉपिक क्या है। तो दोस्तों, आज का जो सवाल है वो नेहा जी का है। नेहा जी कहती हैं, सर क्या नई बुक्स लेना जरूरी है वर्ग तीन की तैयारी के लिए, क्योंकि मैं अक्सर फॉर्म फिल करती हूँ और जो भी फॉर्म फिल करती हूँ उससे रिलेटेड बुक्स ले आती हूँ। ऐसे मेरे पास काफ़ी कंपटीशन से रिलेटेड बुक्स हो गई हैं, लेकिन सफलता मुझे आज तक नहीं मिल पाई है। मीन्स इन्हें सफलता अभी तक नहीं मिली है और जो भी ये एग्जाम देती हैं या जो भी फॉर्म फिल करती हैं उससे रिलेटेड बुक्स जरूर लेकर आती हैं और उससे पढ़ाई भी करती हैं, लेकिन नंबर जो होते हैं उस हिसाब से नहीं आ पा रहे हैं जिससे कि एक जॉब मिल सके दोस्तों। और इनके मन में अभी एक कन्फ्यूजन है कि वर्ग एक और वर्ग दो से संबंधित हमने बुक्स ली थी और अब वर्ग तीन से संबंधित बहुत सारे नोट्स भी आ गए हैं, बहुत सारी बुक्स भी आ गई हैं। तो कन्फ्यूजन ये है कि उन्हें परचेज किया जाए, उनसे तैयारी की जाए, या फिर हमारी जो पुरानी बुक्स हैं क्या वो किसी काम की नहीं है। तो आज का टॉपिक यही है दोस्तों। मैं आपको इसका आंसर दूं उससे पहले एक आपको उदाहरण दे देता हूं। हमेशा कहा जाता है ज्ञान कभी बेकार नहीं जाता। आपने कहीं से भी कोई भी ज्ञान की बात प्राप्त की हो या कोई भी पढ़ाई की हो, वो कहीं ना कहीं आपके वर्तमान के जो आप कंपटीशन दे रहे हैं उससे कनेक्टेड होती है, उससे रिलेटेड होती है, लेकिन आपको उसे कनेक्ट करना आना चाहिए। यानी कि ज्ञान तो हमारे पास है, नॉलेज हमारे पास है, चाहे हमने किसी और एग्जाम की तैयारी की हो, चाहे बहुत से लोग होते हैं पटवारी एग्जाम भी दे रहे हैं, आपके वर्ग एक और वर्ग दो भी दिया, सी टेट भी उन्होंने दिया, और भी जो कंपटीशन होते हैं उन्हें भी देते रहते हैं और उस इससे रिलेटेड बुक्स भी लेते रहते हैं, लेकिन उन्हें सफलता नहीं मिल पाती है। क्यों नहीं मिल पाती है कि पटवारी का जो एग्जाम हुआ वो वर्ग एक या वर्ग दो में कुछ तो सेम होगा, उससे कनेक्ट नहीं कर पाते हैं, या फिर वर्ग एक और वर्ग दो और वर्ग तीन में बहुत सी सिमिलरिटी है दोस्तों, उसे आप यदि कनेक्ट कर पाए तो आपको दो लाभ हो जाएंगे। एक तो ये होगा कि आप बहुत कम समय में अपना सिलेबस कंप्लीट कर लोगे, दूसरा ये है कि आपको एक्स्ट्रा एफर्ट नहीं लगाना पड़ेगा जो चीज़ आपको पहले से ही क्लियर है। अब यहाँ पर हम आ जाते हैं कि आपको नई बुक्स लेनी चाहिए कि नहीं लेनी चाहिए। नई बुक्स लेना या ना लेना, नए नोट्स बनाना या ना बनाना, ये आपके सफलता नहीं दिलाती हैं। ये मैं सही कह रहा हूँ कि इससे सफलता से दूर दूर तक कोई नाता नहीं है। आप बुक्स लें या ना लें, आप नोट्स खरीदें या ना खरीदें, आप पुरानी बुक से तैयारी करें या नई बुक से तैयारी करें, इससे सफलता का कोई भी लेना देना नहीं है। सफलता का लेना देना है आपके सिलेबस कंप्लीट होता है कि नहीं होता है। ध्यान से सुनना बात को। आपका सिलेबस जो वर्ग तीन का है उसे आप पूरा कंप्लीट कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो। समय कम है और जब समय कम हो तो हमें सिलेक्टेड चीज़ें पढ़नी चाहिए। सिलेक्टेड चीज़ें क्या हो गई? सिलेक्टेड चीज़ें वो जिसमें हमें आ रही है प्रॉब्लम्स और जो हमारे प्रश्न है अनछुए, जिस टॉपिक को हमने क्लियर नहीं किया है, इस समय वो टॉपिक क्लियर करना है। जो टॉपिक आप वर्ग एक और वर्ग दो की तैयारी में कर चुके हो उससे ही टॉपिक की नई बुक्स लेकर वर्ग तीन में फिर से उसे क्लियर करने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ पर अपने ज्ञान को कनेक्ट करने की आवश्यकता है वर्ग तीन से। और चूंकि आप शिक्षा भर्ती से जुड़े हुए हो, वर्ग एक और वर्ग दो की तैयारी में आप जुड़े हुए हो, तो डेफिनेटली आपका जो बाल विकास हो गया, पेडागॉजी हो गई और बहुत हद तक आपका जो शिक्षा शास्त्र होगा वो सिमिलर आपको देखना होगा। यानी कि वर्ग एक और वर्ग दो में जो भी आपने बुक्स ली, जो भी आपने नोट्स बनाए हैं, वो वर्ग तीन में कहाँ कहाँ लागू होने, ये आपको फाइंड करना होगा, ये आपको ढूंढना होगा। और उसको यदि आपने कनेक्ट कर लिया तो समझो कि आपने बहुत सारा समय भी बचा लिया और जो आपको नई पाठ्य वस्तु है जिसे याद करने के लिए फिर से आपको एफर्ट लगाना पड़ता, वो भी आपने बचा लिया है। अब आपको क्या करना है कि जो आपकी चीज़ें क्लियर हैं, जैसे कि मैं आपको एग्जांपल दे दूं, आपने फर्स्ट लैंग्वेज सेकंड लैंग्वेज वर्ग दो में यूज की है, वर्ग तीन में यूज की है और वर्ग एक में भी की है। तो दोस्तों इसमें आप बिल्कुल ध्यान दें कि वर्ग एक में भी कुछ इंग्लिश से हिंदी से रिलेटेड क्वेश्चन आए थे, वर्ग दो में आपने भाषा फर्स्ट और सेकंड ली थी, उसमें जो ग्रामर का पोर्शन था वही ग्रामर का पोर्शन आपका वर्ग तीन में आना है। तो ग्रामर के लिए आप अलग से बुक्स लोगे क्या? बिल्कुल भी नहीं। ग्रामर मीन्स ग्रामर। अब हिंदी की ग्रामर है वो चाहे वर्ग एक में थोड़े बहुत क्वेश्चन आए हों, वर्ग दो में तो आपका एक पूरा एग्जाम ही हुआ था फर्स्ट लैंग्वेज में जिन्होंने हिंदी ली थी या सेकंड में ली थी, तो उसमें भी जितना भी पोर्शन ग्रामर का आया और इसमें भी ग्रामर का आना है। वर्ग तीन में जैसे आपका लिखा है कि फर्स्ट लैंग्वेज सेकंड लैंग्वेज में ग्रामर भी रहेगी, व्याकरण, तो उसके लिए अलग से बुक्स लेना सबसे बड़ी एक होगा कि आपका समय भी बर्बाद होगा और आपको एक नए तरीके से उसे याद करने बैठना पड़ेगा। तो ऐसी चीज़ है। यहाँ पर उदाहरण देने का मेरा तात्पर्य क्या है कि जो हमारी चीज़ें क्लियर हैं दोस्तों, उन्हें हमें फिर से रिपीट नहीं करना है, फिर से नहीं पढ़ना है, फिर से नई बुक्स उसके लिए नहीं खरीदना है, नई बुक्स नए नोट्स उसके लिए जो टॉपिक हमारा क्लियर नहीं है। कुछ टॉपिक्स क्लियर हैं, डेफिनेटली आपको पुरानी बुक्स से ही उस टॉपिक को याद करना चाहिए, क्योंकि एक तो आपने उसे पढ़ रखा है, दूसरा वो आपको पहले से ही उसकी विषय वस्तु याद है, तो ये समय आपका बच गया।
अब हमें नई बुक्स क्यों लेनी चाहिए, हमें नए नोट्स क्यों लेने चाहिए? हमें नई बुक्स और नए नोट्स इसलिए लेने चाहिए कि जो हमारा टॉपिक क्लियर नहीं है वो टॉपिक क्लियर करने के लिए। यानी कि दो चीज़ें आप भिन्नता समझ पा रहे हो। एक तो ये है कि हमारी कुछ तैयारी पहले से ही है, जो तैयारी हमें पहले से ही है उसे हमें सिर्फ रिवीजन करना है। ये नहीं है कि जो हमारी पहले से तैयार है उसे छोड़ दें और एक नई बुक्स आ गई फिर नए सिरे से पढ़ना शुरू कर दिया और कुछ दिन बाद एक नया कंपटीशन आया उसकी बुक खरीदी और फिर उसे नए सिरे से पढ़ना शुरू कर दिया। फिर तीसरा कंपटीशन आया, पुरानी बुक्स मीन्स आप छोड़ते जा रहे हो और नया पकड़ने की कोशिश कर रहे हो, यानी कि पीछे का भूलते जाओ आगे का याद करते जाओ। तो पीछे का जो हमने एफर्ट लगाया, जो मेहनत लगाई, वो हमारे किसी काम में नहीं आई और आगे की जो बुक्स आई हैं उसमें टाइम पीरियड लेता है। जैसे कि आपने कोई भी एग्जाम दिया है उसमें आपको तीन महीने का समय मिला है, तीन महीने में आपने वो बुक्स रटी और फिर अगला एग्जाम देने गए वो बुक्स हटाकर फिर नई बुक्स आ गई। तो इससे आप कंपटीशन में अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर पाते, उस हिसाब से नंबर नहीं ला पाते जहां आपको एक जॉब मिल जाए। यदि नंबर अच्छे से लाने हैं तो अपने ज्ञान को कनेक्ट करना होगा। चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, यदि हमारे कुछ बेसिक्स फंडे उसमें क्लियर हैं तो उन्हें हम नई सिरे से क्यों पढ़ें, क्यों ना उन्हीं बेसिक फंडों को फिर से रिवीजन किया जाए, उन्हें फिर से दोहरा लिया जाए, जिससे कि हमारा समय भी बचेगा, हमारा टाइम भी बचेगा और हम कम समय में अपने सिलेबस को कंप्लीट कर पाएंगे। यही आपको करना है। वर्ग एक और वर्ग दो में पेडागॉजी की बात हो गई, आपकी फर्स्ट लैंग्वेज सेकंड लैंग्वेज की बात हो गई, या फिर और टॉपिक्स जो हैं वो यदि आपके क्लियर हैं और आपने वर्ग तीन का सिलेबस देखा है और उसमें से बहुत सारे जो सब्जेक्ट हैं वो टॉपिक्स पहले से ही क्लियर हैं, उन्हें सिर्फ रिवीजन करना है। और जो नए टॉपिक्स हैं जो आपको अभी तक अनछुए हैं, जिन पर आपने टच नहीं किया है, सिर्फ उन्हीं के नोट्स बनाने हैं, उन्हीं की बुक्स में से आपको पढ़ना है। बाकी की जो आपने पहले से क्लियर कर रखा है उसे सिर्फ रिवीजन करें, जो नया है जो कठिन लग रहा है उस पर ज़्यादा फोकस करें, उस पर ज़्यादा प्रैक्टिस करें, जिससे कि वर्ग तीन में आप बेस्ट स्कोर कर सकते हैं। तो ये बिल्कुल ज़रूरी नहीं है कि आप हर एक कंपटीशन में फॉर्म फिल करें और उससे रिलेटेड बुक्स लेके आएँ और फिर उन पर दो महीने मेहनत करें और फिर अपना एग्जाम दें और फिर नया आपका कोई भी एग्जाम आता है उसमें फॉर्म फिल करें, उससे रिलेटेड फिर बुक्स लेके आएँ और फिर उन पर नए सिरे से मेहनत करना शुरू कर दें। इससे आपका टाइम ज़्यादा खराब होता है। इससे बेहतर है कि अपने ज्ञान को कनेक्ट करना सीखें। कोई भी एग्जाम आप दे रहे हो, जैसे कि पटवारी का एग्जाम जिन्होंने दिया होगा उसमें मैथ रहता है और आपके वर्ग तीन का एग्जाम आप दे रहे हैं उसमें भी मैथ रहता है। अब उसका मैथ इसका मैथ आप कनेक्ट कर लें और जो आपको नया लगे मैथ में उसे फिर नए सिरे से पढ़ लें। तो डेफिनेटली ये दो सिलेबस हैं, पटवारी का सिलेबस अलग होता है, वर्ग तीन का अलग होता है, लेकिन कुछ चीज़ें फिर भी कनेक्ट होती हैं, सिमिलर होती हैं दोस्तों। तो उन्हीं चीज़ को, को हमें पकड़ना है। वर्ग एक और वर्ग दो का आपने एग्जाम दिया, डेफिनेटली बहुत सी चीज़ें, चाहे पेडागॉजी की बात करें चाहे आपकी लैंग्वेज की बात करें, बहुत सी चीज़ें आपको सिमिलर मिलेंगी वर्ग तीन में।
उनकी तैयारी आपकी पहले से ही है, सिर्फ उसे रिवीजन करें और जो टॉपिक आपके अनछुए हैं, जिन पर आपकी पकड़ कमजोर है, उनकी आप तैयारी बेहतर तरीके से कर पाएंगे यदि आपके पास और समय रहेगा। और समय कैसे रहेगा कि पुराना जो हमारे पास क्लियर है उसका रिवीजन करते चलें, नए टॉपिक जो कि आपको कठिन लग रहे हैं उन पर ज़्यादा फोकस करके उन्हें पढ़ाई के अनुसार क्लियर करते चलें, जिससे कि हम वर्ग 3 में बेस्ट स्कोर कर पाएंगे। तो ये वीडियो ऐसा ही था, आपको अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और जिन भाई बहनों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज सब्सक्राइब करें, क्योंकि अक्सर ऐसे वीडियो मैं लाता रहता हूं। आपने इस वीडियो को देखने के लिए इतना समय निकाला, उसके लिए आपको तहे दिल से धन्यवाद दोस्तों।